Good morning friends, Morningthadka में आपका स्वागत है। मैं प्रोफेसर जो और आपके लिए लाए हैं बिजनेस और फाइनेंस का न्यूज़। चलो देखते हैं आज क्या है बिजनेस और फाइनेंस की दुनिया की तड़का वाली खबर। पहला खबर क्रिप्टो के दुनिया से। ग्लोबल प्लेयर्स जो क्रिप्टो में डील करते हैं उन्होंने चीयर किया। उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट का ये जो डिसीजन है वर्चुअल डिजिटल एसेट को टैक्स करना, ये बहुत ही अच्छा डिसीजन है। इससे क्रिप्टो को जो है लेजिटिमेसी मिलेगा ट्रेडिंग के लिए। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि वर्चुअल डिजिटल एसेट और क्रिप्टो में सेपरेशन नहीं होने के वजह से क्रिप्टो जो है टैक्स स्क्रूटनी में काफ़ी हैवी हो जाएगा, तो इसे थोड़ा संभालना पड़ेगा। दूसरा, ग्लोबल प्लेयर्स ने ये भी कहा है कि तीस परसेंट टैक्सेशन बहुत हाई हो जाता है, अगर इसको थोड़ा रिड्यूस करेंगे तो आने वाले वक्त में ग्लोबल प्लेयर्स भी इंडियन क्रिप्टो मार्केट्स में पार्टिसिपेट ज़रूर करेंगे। अगला खबर, मार्क जुकरबर्ग हो गए पीछे मुकेश अंबानी जी से और गौतम अडानी जी से वेल्थ को लेकर। कल यू एस मार्केट्स में मेटा प्लेटफॉर्म्स इस कंपनी में मार्क जुकरबर्ग ने उनतीस बिलियन डॉलर्स का लॉस किया क्योंकि मार्केट्स नीचे गिरा। इसके वजह से मार्क जुकरबर्ग अभी हो गए ट्वेल्थ रैंक में। मुकेश अंबानी और गौतम अडानी उनसे आगे निकल गए। मुकेश अंबानी का जो वेल्थ है तकरीबन दो सौ सत्रह बिलियन डॉलर्स का है और गौतम अडानी जी का चौहत्तर बिलियन डॉलर्स का है। अगला खबर फ्यूचर रिटेल लिमिटेड को लेकर है। काफ़ी कंफ्यूजन चल रहा है इस कंपनी में फ़िलहाल। अमेज़ॉन कंपनी ने एफ आर एल ग्रुप को ऑफर दिया कि सात हज़ार करोड़ हम देंगे आपको, आप आपका कर्जा चुकाइए। लेकिन एफ आर एल ग्रुप यानी फ्यूचर रिटेल लिमिटेड ग्रुप ने उसको रिजेक्ट कर दिया। उसी टाइम पे future retail limited group supreme court में गया ये बोलने के लिए कि हमें और टाइम दीजिए ताकि हम हमारे क्रेडिटर्स को पेमेंट कर सकें, जो तीन हज़ार पाँच सौ करोड़ का है। अब क्रेडिटर्स भी खड़े हो गए हैं, मतलब जिन्होंने पैसा दिया फ्यूचर रिटेल ग्रुप को, उन्होंने कहा है कि एक नया बिडिंग हो जाने दो जिसमें अमेज़ॉन भी आए, रिलायंस रिटेल भी आए, और जो बिडिंग प्राइस है मतलब शुरुआत की बोली जो है वो सत्रह हज़ार करोड़ से शुरू होना चाहिए, क्योंकि तभी जाके जो लेंडर्स है मतलब जो लेनदार हैं उनको उनका पैसा मिल सकता है।
अगला खबर बॉन्ड मार्केट से, sovereign green bond. Sovereign green bond का मतलब ये है कि ये बॉन्ड से जो भी पैसा रेस होता है ये ऐसे प्रोजेक्ट्स में लगता है जो एनवायरमेंटल फ्रेंडली हो। अब ऐसे बॉन्ड्स को इंडियन मार्केट्स में इंस्टीट्यूशंस बेचने की कोशिश की और सिर्फ six twenty five million dollars raise कर पाया, मतलब four thousand one hundred crore raise कर पाया। लेकिन ग्लोबल मार्केट्स में जब इंडियन इंस्टीट्यूट ने पैसा रेस करने का कोशिश किया तो ग्लोबल मार्केट से nine point eight billion dollars raise कर पाया, that is fifteen times more. ये एक चीज को हाईलाइट करता है कि क्या इंडियन मार्केट्स इस टाइप के बॉन्ड्स के लिए रेडी है, जहां पे हो सकता है रिटर्न्स थोड़ा कम हो लेकिन हमारे एनवायरनमेंट के लिए ये बहुत अच्छा है। ये एक सोचने वाली बात है। अगला खबर सही इन्वेस्टमेंट को लेकर। ओमिक्रॉन के डर होने के बावजूद F M C G products, F M C G मतलब फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, मतलब आपके घर में लगने वाले नॉर्मल आइटम्स, ये प्रोडक्ट्स का सेल टेन परसेंट से ग्रो हुआ। कहने का मतलब ये है कि जब आप ऐसे कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं जिसका प्रोडक्ट्स लोग कुछ भी हो जाए फिर भी यूज़ करेंगे, तो ऐसे कंपनीज का स्टॉक में आप हमेशा सेफ रहेंगे और लॉन्ग टर्म ग्रोथ आपको हमेशा मिलेगा और वेल्थ जनरेशन ऐसे स्टॉक से हंड्रेड एंड वन परसेंट होता है। कल के ट्रेडिंग सेशन में ये पांच ऐसे कंपनीज हैं जिसने सबसे ज़्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन गेन किया और कल के ट्रेडिंग सेशन में जो कंपनीज ने सबसे ज़्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन लूज किया वो ये पांच कंपनीज हैं। इंडिया और एशियन stock market का latest update. Sensex yesterday seven seventy points down close हुआ, Nifty two one nine points down close हुआ, U S D I N R zero point zero one rupees up, gold forty eight rupees down close हुआ। आज सवेरे निकी twenty six points down trade कर रहा है, Shanghai thirty two points down trade कर रहा है एंड सिंगापुर मार्केट जो है फोर पॉइंट्स अप ट्रेड कर रहा है। technical analysis में निफ्टी चार्ट को अगर हम देखेंगे तो कल के ट्रेडिंग सेशन में सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का जो रेजिस्टेंस एरिया था उसको ब्रेकआउट किया, लेकिन इसे हम एक फॉल्स ब्रेकआउट मानेंगे क्योंकि मार्केट प्राइस फिर से सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड range के नीचे आ गया। तो आज के ट्रेडिंग सेशन में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट फिर से इसी रेंज में ट्रेड करेंगे, या अगर गिर गया तो सिक्सटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड हमारा टारगेट होगा और अगर ऊपर की तरफ गया तो एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड अभी भी अपना टारगेट है। Stock pick of the day में आज चूज करता हूँ वोल्टास लिमिटेड। ये एक फोर आवर चार्ट है।
बारह सौ, बारह सौ बीस के आसपास बहुत ही अच्छा सपोर्ट बनाया है प्राइस ने। अगर आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलता है बारह सौ, बारह सौ बीस के आसपास बाई करने के लिए तो आप बाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होगा एक हज़ार एक सौ बीस का प्राइस और आपका टारगेट होगा एक हज़ार तीन सौ बीस से लेके एक हज़ार तीन सौ चालीस का।
दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, because you are a winner. अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो please do like, share and subscribe. आपका दिन शुभ रहे। Have a great day my friends. Thank you. नमस्कार।